हेलो दोस्तों, मैं हूं हैप्पी, मेरी यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज हम बात करेंगे अगर आपके मोबाइल पर या कंप्यूटर पर पीडीएफ के रूप में कोई डॉक्यूमेंट है तो उस डॉक्यूमेंट को आप कैसे एडिट करेंगे, एडिट करके आप कोई भी काम अब करेंगे, मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए तो पूरी समझ में आपको आ जाएगा। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाऊंगा कि पीडीएफ को आप कैसे एडिट करेंगे। तो पीडीएफ को एडिट कैसे करेंगे इस दिखाने से पहले आप लोगों के पास मेरे एक रिक्वेस्ट है, मेरी चैनल में ये वीडियो जो नए देख रहे हैं वो नीचे लाल बटन क्लिक करके मेरी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, पास में एक बेल आइकन है उसे दबाना ना भूले लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो के लिए। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो हम बात कर रहे थे पीडीएफ को कैसे आप एडिट करेंगे। तो पीडीएफ आप दो तरीके से एडिट कर सकते हैं, एक है Online और दूसरा है offline. तो मैं आपको पहले Online दिखा देता हूं तो कैसे आप करेंगे। तो मैं ब्राउजर में आ गया, तो आने के बाद यहाँ Online में दो तरीके से होता है, एक मैं आपको दिखाता हूँ उसके बाद दूसरा दिखाऊंगा Online में। तो आपको क्या करना होगा, आपके कोई भी ईमेल आईडी से आप गूगल ड्राइव खोल लीजिए, वो लॉगिन कर लीजिए। तो गूगल ड्राइव आप गूगल में जाके गूगल ड्राइव लिख सकते हैं, उसके बाद आ जाएगा। या आप यहाँ आके यहाँ देखेंगे एक ड्राइव लिखा हुआ है, यहाँ आप क्लिक करेंगे तो ऐसे एक डैशबोर्ड आ जाएगा। आने के बाद आपको यहाँ न्यू ऑप्शन में क्लिक करना होगा। करने के बाद यहाँ फाइल अपलोड यहाँ क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज ओपन हो जाएगा। तो कोई भी डॉक्यूमेंट जो पीडीएफ है आप एडिट करना चाहते हैं वो आपको लेना होगा। तो मैं यहाँ पीडीएफ एक डॉक्यूमेंट के नाम लिखा हुआ है मैंने, तो यहाँ देखिए मैंने क्लिक कर दिया, उसके बाद ओपन करूँगा। करने के बाद ये फाइल यहाँ अपलोड हो जाएगा। देखिए ये अपलोड हो चुका है। अब इसको मैं एडिट करूँगा। तो, तो एडिट करने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ एक सिंगल क्लिक करना होगा, लेफ्ट क्लिक, उसके बाद इसके ऊपर राइट क्लिक करना होगा। करने के बाद यहाँ देखिए ओपन विथ आ रहा है, यहाँ आपको देखिए गूगल डॉक आ रहा है, यहाँ आपको सिंपली क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करना होगा आपको, क्योंकि आपकी जो पीडीएफ फाइल है ऑटोमेटिक यहाँ डॉक्यूमेंट में कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब वर्ड में। देखिए ये वाला ऑप्शन आपके पास आ चुका है। तो यहाँ से आप कोई भी चीज़ हटा सकते हैं या एंट्री कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ, यहाँ आपको क्लिक करना होगा। देखिए सुंदर एडिट हो जा रहा है। उसके बाद अगर आप चाहें कुछ भी यहाँ लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये आपको यहाँ मैंने दिखा दिया। उसके बाद अगर आप ये फाइल वर्ड में, ms word में आप ओपन करना चाहते हैं तो आपको करना क्या होगा, यहाँ देखिए फाइल ऑप्शन लिखा हुआ है, यहाँ आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए डाउनलोड आ रहा है, तो डाउनलोड के पास देखिए यहाँ माइक्रोसॉफ्ट वर्ड आ रहा है। यहाँ आप अगर क्लिक करते हैं तो ये फाइल आपके वर्ड में कन्वर्ट होकर यहाँ सेव हो जाएगा। तो यहाँ पे क्लिक करके आप ये पेज ओपन कर सकते हैं। उसके बाद आप अगर चाहें तो या कुछ भी एडिट करके आप ये इसको सेव करके आप आपके काम चला सकते हैं। तो ये था पहला तरीका Online में। तो दूसरा Online में आप मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले आपको जाना क्या होगा, गूगल में जाना होगा। गूगल में जाने के बाद आपको यहाँ लिखना निकला होगा Online pdf to word converter. तो यहाँ लिखने के बाद यहाँ देखिए बहुत सारे वेबसाइट यहाँ शो हो रहा है। तो इसमें से कोई भी आप साइट ओपन कर लीजिए। तो एक ध्यान देने की बात है, यहाँ सब वेबसाइट फ्री नहीं है, उसमें कुछ पे करना होता है। तो यहाँ ज़्यादातर फ्री होता है, तो आप पहले वाला ऑप्शन में क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ देखिए चूज़ फाइल आ रहा है, तो यहाँ पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद जो भी फाइल आप एडिट करना चाहते हैं, तो यहाँ देखिए मैंने पीडीएफ लिखा हुआ है एक फाइल को यहाँ मैं ओपन करूँगा। उसके बाद देखिए ये फाइल ऑटोमेटिक यहाँ अपलोड हो जाएगा। तो देखिए मेरी ये फाइल अपलोड हो चुका है। उसके बाद यहाँ देखिए कन्वर्ट टू वर्ड आ रहा है, तो ये वाला ऑप्शन में आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद या ऑप्शन में क्लिक करना होगा। यहाँ क्लिक करने के बाद आपके सामने देखिए ये डाउनलोड ऑप्शन आ रहा है, आपको यहाँ सिंपली क्लिक करना होगा। तो आपके जो पीडीएफ फाइल था वो यहाँ कन्वर्ट होके आपके सामने वर्ड में चला आया है। उसके बाद देखिए ये वाला ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। उसके बाद आप कोई भी चीज़ यहाँ से डिलीट करके यहाँ न्यू एंट्री कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए कोई भी चीज़ आप यहाँ कर सकते हैं। तो इस तरह से कोई भी पीडीएफ को आप वर्ड में कन्वर्ट करके यहाँ आप लिख सकते हैं। लिखने के बाद सेव करके प्रिंट करके आप आपके काम चला सकते हैं। तो ये था दो तरीका Online. अब आते हैं दूसरे तरीके पर जो है offline. तो offline आपको करना क्या होगा, आपके कंप्यूटर पर एक सॉफ्टवेयर होना जरूरी है, वो है एम एस ऑफिस 2019। तो मेरे पास है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, यहाँ देखिए 2007 मेरे पास है। तो आपके कंप्यूटर में 2019 होना चाहिए। अगर वो सॉफ्टवेयर अगर होता है तो ही आप पीडीएफ को ऑटोमेटिक कन्वर्ट कर सकते हैं वर्ड में। तो मेरे पास नहीं है तो मैं आपको दिखा नहीं पा रहा हूँ। तो आप अगर आपके कंप्यूटर में है तो कैसे करेंगे मैं आपको दिखा देता हूँ। तो पहले आप फाइल में जाइए, आप जिस भी डॉक्यूमेंट को अगर पीडीएफ को आप कन्वर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ आपको क्लिक करना होगा। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए ओपन विथ आ रहा है, तो यहाँ आपका शो होगा कि माइक्रोसॉफ्ट 2019। यहाँ आप क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पॉपअप आएगा विंडोज़ की, जो डॉक्यूमेंट आप खोलना चाह रहे हैं तो वो ऑटोमेटिक कन्वर्ट होके वर्ड में आ जाएगा, येस और नो। तो आपको येस में क्लिक करना होगा। अगर आप येस में क्लिक करते हैं तो आपकी जो पीडीएफ डॉक्यूमेंट है वो ऑटोमेटिक कन्वर्ट होके वर्ड में आ जाएगा। उसके बाद आप कोई भी चीज़ आप एडिट कर सकते हैं। तो ये था offline. तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको बहुत ही काम आएगा। इस तरह से आप आपके पीडीएफ को वर्ड में कन्वर्ट करके आप कोई भी काम कर सकते हैं आपकी ज़रूरत के हिसाब से। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया है और इस तरह से वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे लाल बटन क्लिक करके एवं पास में एक बेल है आइकन है, उसे दबाना न भूले लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो के लिए। तो आज यहीं तक, thank you so much video को लास्ट तक देखने के लिए।